जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सभी का बहुत स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बार फिर से Lucknow university BEd second semester का कॉमन सब्जेक्ट। आपका एक कॉमन सब्जेक्ट है स्कूल मैनेजमेंट एंड हाइजीन, जिसे हम हिंदी में कहते हैं विद्यालय प्रबंधन और स्वच्छता। दोस्तों फर्स्ट यूनिट हम देख रहे थे। फर्स्ट यूनिट का जो फर्स्ट टॉपिक, आपको जैसे पता है कि इस पूरे यूनिट में, फर्स्ट यूनिट में जहाँ से 16 नंबर के सवाल आएंगे, आपको तीन टॉपिक पढ़ना है। उन तीन टॉपिक में पहला टॉपिक था स्कूल प्रबंधन के बारे में, मैनेजमेंट के बारे में, जो कि हमने इस वीडियो में ऑलरेडी देख लिया है। सेकेंड टॉपिक क्या है, classroom management, और थर्ड, थर्ड टॉपिक क्या है, शॉर्ट, शॉर्ट एनालिसिस। ठीक है, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं आपका सेकंड टॉपिक, जिसे हम कहते हैं कक्षा कक्ष प्रबंधन, यानी कि classroom management. देखिए, ये एक ऐसा टॉपिक नहीं है जिसको आपको बहुत ज़्यादा रटना है या बहुत ज़्यादा याद करना है। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको अगर आप कुछ भी नहीं पढ़ेंगे फिर भी आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। लेकिन यहीं से एक डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। जो आपके कॉलेज का टॉपर होगा ना, वो आपसे बहुत ज़्यादा, अ, अ, उसका नंबर ज़्यादा नहीं होगा, थोड़ा नंबर ज़्यादा होगा। और वो डिफरेंस इसलिए क्रिएट हो जाता है क्योंकि उसने इन शब्दों को पढ़ रखा है, एग्जाम में जाके उसको सोचना नहीं पड़ता, उसने इसको पढ़ रखा है। ठीक है, तो बस एक बार, ज़्यादा नहीं, ये एक ऐसा टॉपिक नहीं है बहुत ज़्यादा बार इसको देखना है, बस एक बार गो थ्रू हो जाइए, पॉइंट्स को देख लीजिए, समझ जाइए शब्दों को, फिर उसके बाद मुझे पक्का पता है आप तो ऐसे बच्चे हैं कि एग्जाम में बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। तो बिना किसी देरी के, without beeping around the bush, let get start the video and let's discuss the second topic of the first unit, LU Lucknow University BEd second semester common paper school management and hygiene, the first unit second topic classroom management, यानी कि कक्षा कक्ष प्रबंधन। सो what exactly the कक्षा कक्ष प्रबंधन classroom management is, let's begin the video. कक्षा प्रबंध, कक्षा प्रबंध वह प्रक्रिया है जिसमें अध्यापक या विद्यार्थी के संबंधों, अंतर संबंधों के माध्यम से अधिगम प्रक्रिया संपादित की जाती है, लर्निंग प्रोसेस कंडक्ट की जाती है तथा कक्षा में कार्य एवं क्रियाकलाप से अधिगम परिस्थिति उत्पन्न की जाएगी। कहने का क्या मतलब, इंग्लिश देख लीजिए, इंग्लिश ज़्यादा आपको समझ में आएगा। Classroom management the process in which the learning process is carried out. कैसे कैरिड आउट होता है? Through the relationship and interactions between the teacher and the student and learning situations are created through work and activity in the classroom. कहने का मतलब दोस्तों, क्ला-, classroom management, कक्षा कक्ष प्रबंधन क्या है, वह प्रक्रिया है जहाँ पे शिक्षक और विद्यार्थियों के संबंधों द्वारा, इंटरेक्शंस द्वारा, अंतःक्रिया के द्वारा एक अधिगम का माहौल, एक अधिगम का वातावरण बनाया जाता है, क्रिएट किया जाता है। कैसे किया जाता है? Through work and activities in the classroom. जो भी कक्षा में प्रक्रियाएं होती हैं, प्रतिक्रियाएं होती हैं, पढ़ाई का अध्ययन होता है, इनके द्वारा कक्षा में एक अधिगम का वातावरण तैयार करना, ये क्या है, classroom management का काम होता है। classroom management इसको उत्पन्न करती है। कुछ और परिभाषाएं देखेंगे तो और ज़्यादा क्लियर होगा। एस के दुबे ने क्या कहा था, समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? बस सिंपल सा यूँ समझिए कि इंग्लिश में समझिए, जैसे classroom management क्या है, एक प्रोसेस है जो कि, अ, कैरिड आउट होता है रि-, किसके, relations and interactions between teacher and student.
ठीक है। और क्या करता है भाई, लर्निंग सिचुएशन को क्रिएट करता है through work and activity in the classroom. Same मतलब हिंदी में बात करें तो कक्षा प्रबंधन वह प्रक्रिया है जिसमें अध्यापक और विद्यार्थियों के अंतः संबंधों के द्वारा, उनके संबंधों के द्वारा अधिगम की प्रक्रिया को संपादित की जाती है, अधिगम की प्रक्रिया को लाया जाता है और क्लासरूम में कार्य और क्रियाकलापों के द्वारा अधिगम परिस्थिति को उत्पन्न किया जाता है। मतलब लर्निंग सिचुएशंस को क्रिएट किया जाता है, किसके द्वारा, कार्य और कार्य और क्रियाकलापों के द्वारा, वर्क और एक्टिविटी के द्वारा। तो ये हो गई बात किसकी, कक्षा classroom management के द्वारा, ठीक है। कुछ कोट्स देख लीजिए, मैंने कहा ना कि जो टॉपर्स होते हैं वो इन कोट्स को याद करते हैं, तो मैं दो तीन यहाँ पे कोट्स दूंगा, आप दो कोट्स जरूर याद कर लीजिएगा, एज it is याद कर लीजिएगा। एस के दुबे जी ने कहा था कि कक्षा प्रबंधन का अभिप्राय भौतिक एवं मानवीय संसाधन। भौतिक और मानवीय संसाधन का मतलब क्या है? भौतिक जैसे आपका लाइब्रेरी हो गया, क्लासरूम हो गया, ब्लैक बोर्ड हो गया, चौक हो गया, डस्टर हो गया, बेंच हो गया, ये फिजिकल, ये भौतिक संसाधन है। मानवीय संसाधन मतलब आपके टीचर हो गए, आपके स्टूडेंट हो गए, ये मानवीय संसाधन। तो classroom management में भौतिक और मानवीय संसाधनों मनोवैज्ञानिक प्रबंधन से है कि मनोवैज्ञानिक प्रबंधन से है जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रणाली एवं दक्षतापूर्ण बनाते हैं। Classroom management means the psychological management. Psychological management किसका, फिजिकल्स और, और फिजिकल और किसका, ह्यूमंस का। Management physical and human resources which makes the teaching learning process systematic and efficient. Teaching learning process को सिस्टमेटिक बनाती है और इफिशिएंट बनाती है, प्रभावशाली बनाती है और दक्षतापूर्ण मतलब इफिशिएंट बनाती है। दक्षतापूर्ण मुझे समझ नहीं आ रहा था तो यहाँ पे इफिशिएंट से मुझे समझ में आया। तो ये क्या है भाई, एक साइकोलॉजिकल मैनेजमेंट है किसका दोस्तों, मानवीय संसाधनों और भौतिक संसाधनों का। क्यों? क्योंकि ये क्या करती है, लर्निंग प्रोसेस को सिस्टमेटिक बनाती है और एफिशिएंट बनाती है। किसके द्वारा कहा गया था, एस के दुबे जी के द्वारा कहा गया था। करेक्ट, रेडी, बहुत अच्छा। इसको आप एक, इसको तो आसान है, इसको याद कर लीजिएगा। दूसरा हम देखते हैं आर के शर्मा जी ने क्या कहा था, कक्षा कक्ष प्रबंधन उन समस्त तत्वों का प्रबंधन सम्मिलित होता है। Classroom management includes all the management of all those element which directly और indirectly affect the teaching learning process, जो कि अधिगम प्रक्रिया को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। तो भैया कक्षा classroom management क्या है भाई, classroom management उन समस्त तत्वों का या वो समस्त एलिमेंट्स का संग्रह है जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रूप से टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को अफेक्ट करते हैं, प्रभावित करते हैं। बहुत ही अच्छा कहा था आर के शर्मा जी ने। ये दो तो आप जरूर याद कर लीजिएगा। इस तरीके से जब कोट्स लिखेंगे तो आपका एग्जामिनर भी कहेगा वाह वाह बच्चा क्या पढ़ गया है, वो भी खुश हो जाएगा कि बच्चा पढ़ के आया है, ठीक है। इन दोनों को याद कर लेंगे, इन दोनों को जरूर लिखना है। अब आइए, बस यहाँ से आपका टॉपिक खत्म हो गया। भाई क्या समझे आप classroom management क्या है, मतलब टीचिंग लर्निंग का को क्रिएट करना, टीचिंग लर्निंग सिचुएशन को क्रिएट करना कि बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीखे, ठीक है। अधिगम की परिस्थिति को क्रिएट करना, अधिगम की स्थिति को बनाना, एक ऐसा माहौल बनाना जहाँ से बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीखे। कैसे बनाना भाई, वर्क और एक्टिविटी के द्वारा, ठीक है। बस यहाँ तक समझ के अब आइए कक्षा कक्ष प्रबंधन यानी कि classroom management के कुछ उद्देश्य देखते हैं। कक्षा कक्ष को समस्त सुविधा से परिपूर्ण बनाना, क्लासरूम को सारी सुविधाएं देना, मतलब पंखा, वो पंखा मतलब इलेक्ट्रिसिटी देना, ब्लैक बोर्ड देना, जो भी चीज़ें हो वो देना। भौतिक एवं मानवीय संसाधनों का उच-, उचित प्रयोग करना, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सरल और प्रभावशाली बनाना, अधिगम को अस्थायी बनाना, कक्षा में स्वच्छता शैक्षिक वातावरण का निर्माण करना। ठीक है, English medium, I hope you can write it. I know that you guys are very good, you can definitely write in English, just learn in Hindi and write in English. आहा, मेरी भी इंग्लिश देख रहे हो बच्चे की। <coughs> So if you gonna write all this in English, how would you write? कक्षा कक्ष की समस्त सुविधाओं को परिपूर्ण बनाना, परिपूर्ण मतलब कंप्लीट करना, ऑल the necessity को कंप्लीट करना। मा-, भौतिक और मानवीय संसाधनों का उचित प्रयोग, उचित प्रयोग मतलब effective use of all the physical and human resources. वाह, मेरे भी इंग्लिश माशाअल्लाह, वाह। शिक्षा में अधिगम प्रक्रिया को सरल एवं प्रभावशाली बनाना, make teaching learning process easy and effect, effectful, right, okay good. अधिगम को अस्थायी बनाना, अस्थायी बनाना मतलब परमानेंट तो नहीं कह सकते, अफेक्टिव कह लो, अ, अस्थायी बनाना। कक्षा स्वच्छ शैक्षिक वातावरण का निर्माण करना, एक गुड लर्निंग सिचुएशंस को क्रिएट करना, राइट, करना भाई एक अच्छे शैक्षिक वातावरण का निर्माण करना, करेक्ट। देखिए तो ये हो गया उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव्स डाल के आप इसको चाहे तो आप एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। अब आइए ज़रा कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। अब यहाँ पे आता है दोस्तों कक्षा प्रबंधन के कुछ सिद्धांत, the principles of classroom management. इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला कौन सा, जनरल प्रिंसिपल्स, और दूसरा स्पेसिफिक प्रिंसिपल्स। हिंदी में बात करें तो सामान्य सिद्धांत और विशेष सिद्धांत। वन बाय वन इसको देख लेते हैं। आइए कक्षा के सामान्य सिद्धांत, general principles of classroom management की अगर हम बात करें तो प्रायः कक्षा में प्रबंधन इस तथ्य का ध्यान रख के करना चाहिए कि विद्यार्थी का अधिक से अधिक समय अध्ययन की क्रिया में व्यतीत हो। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा सीखने की क्रिया में करे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा सीखे। मतलब खेल रहा है तो खेल से भी कुछ सीखा। अभी रिसेंटली हम लोगों ने स्काउट गाइड की ट्रेनिंग करी थी, वो बहुत ही अच्छा रहा। हालांकि वो खेल था, हालांकि वो एंजॉयमेंट था, लेकिन बहुत कुछ सीखने को मिला। तो एक प्रबंधन का एक सामान्य उद्देश्य ये भी है कि बच्चे का ज़्यादा से ज़्यादा समय अध्ययन में यानी कि सीखने में, अ, सीखने में उसका खर्च हो। जब विद्यार्थी कक्षा के नियमों को समझकर स्वीकार कर ले तब वह उनका अनुसरण करे। बच्चों को पहले विद्यालय के नियम बताइए, समझाइए, सफाई रखना है, टाइम से आना है, पढ़ाई करना है, एग्जाम्स की तरह उसको समझाइए। जब समझ ले तो उसको फॉलो करे, उसको ओबे, ओबे करे, मतलब फॉलो करे उसको। यदि छात्र उनकी रुचि एवं योग्यता के अनुसार अर्थपूर्ण कार्यों में लगाए जाए तो उनके अनुशासन संबंधित समस्याओं का सामना कम करना पड़ता है। मतलब जैसे जिस बच्चे का जिसमें रुचि हो उस तरीके के कार्य कर देंगे उसको, उस तरीके के कार्य उसको करने के लिए तो वो अनुशासित रहेगा, क्योंकि उसमें मज़ा आएगा। रुचि के अनुसार सबको काम करने में मज़ा आता है। तो छात्रों की रुचि और योग्यता के अनुसार अगर हम अर्थपूर्ण काम देंगे उसको तो अनुशासन जैसी समस्याएं नहीं आएंगी, हम अनुशासन समस्याएं कम होगी, बच्चा अनुशासित होगा। तो सामान्य उद्देश्य में मतलब उसको अनुशासन सिखाना।
छात्रों में बाह्य एवं आंतरिक नियंत्रण का विकास करना अध्यापक का परम लक्ष्य होना चाहिए। बाह्य और आंत मतलब आंतरिक मतलब बहुत जल्दी रोने ना लगे, बहुत जल्दी गुस्सा ना हो। बाह्य का मतलब अच्छे से काम करे, सारी चीज़ों को अच्छे से कंट्रोल करके काम करे। तो ये हो गई सामान्य उद्देश्य के बारे में। अगर हम स्पेसिफिक विशिष्ट की बात करें, आवश्यक नियम स्पष्ट रूप से निर्मित किए जाएं, ठीक है, ये मैनेजमेंट का उद्देश्य है, सिद्धांत है। इसमें विलंब तथा अवरोध कम से कम हो, ठीक है। विभिन्न प्रयत्नों को प्रोत्साहन दिया जाए, बच्चा अगर खुद से ट्राई कर रहा है कुछ नया करने के लिए, उसको आप मोटिवेट करिए, प्रोत्साहन करिए। संकेत, पुनर्बलन एवं उपयुक्त व्यवहार का प्रयोग किया जाए। छात्रों को उनके उत्तरदायित्व का एहसास कराया जाए, उन्हें रियलाइज़ कराया जाए कि उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमेशा अपने बारे में नहीं सोचना, दूसरों को भी हेल्प करना है, तो इस तरीके का रियलाइज़ कराना है उनको। व्यवस्थित पाठ्य एवं स्वतंत्र क्रियाकलापों का नियोजन किया जाए, व्यवस्थित पाठ्य और स्वतंत्र क्रियाकलापों का नियोजित किया जाए। कुछ चीज़ें फ्री से उनको सीखने दिया जाए, मतलब एक स्वतंत्र रूप से उनको सीखने का मौका दिया जाए, और जो भी पाठ्य संरचना है उसको व्यवस्थित रूप से किया जाए, ठीक है। तो ये हो गई बात दोस्तों उनकी आ, उनके सिद्धांत की जनरल और स्पेसिफिक। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल आपसे क्या पूछता है मालूम, कक्षा प्रबंधन में आने वाली समस्याएं, रिपीटेड सवाल है, मैं सच बता रहा हूँ, रिपीटेड सवाल है। Problem arising in the classroom management, और ये टॉपिक आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप ऑलरेडी जानते हैं, बस एक बार समझ जाइए क्या है, क्या क्या समस्याएं आती हैं भाई क्लासरूम में। पहला, छात्रों की संख्या। प्राइवेट स्कूलों में देखेंगे तो जनरली हमें 35 से 40 बच्चे, लेकिन उससे ज़्यादा हम भरे जाते हैं, तो क्या भाई वो एक समस्या हो जाएगी, आप सारे बच्चों को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, सारे बच्चों को गाइड नहीं कर पाएंगे। वर्कलोड, टीचर के ऊपर इतना ज़्यादा वर्कलोड भाई, उसको पढ़ाना है, कॉपी चेक करना है, एग्जाम बनाना है, घर पे लाके, तो हैवी वर्कलोड, तो ये भी क्या है classroom management की एक समस्या है। अध्यापक अध्यापन के अलावा भी कई चीज़ों में वो लिप्त हो जाती है, जैसे पॉलिटिक्स पे बात करना, क्रिटिसिज्म पे बात करना, स्पोर्ट्स पे बात करना, तो इस चीज़ों में बात करने से भी क्या होता है भाई, वो अधिगम का जो इन्वायरमेंट क्रिएट करना है वो मुश्किल हो जाती है। तो यहाँ पे एक और यहाँ पे रीज़न है अध्या classroom management की समस्याओं के बारे में कि अध्यापक और राजनीति, टीचर्स एंड पॉलिटिक्स। अनुपयुक्त सा, साधन, अनुपयुक्त साधन नहीं है, जैसे अगर आप कोई थ्री डी चीज़ पढ़ा रहे हैं, थ्री डी को भी आपको ब्लैक बोर्ड पे लिख के पढ़ाना है, इससे बच्चा कम समझेगा, और वही आपके पास इंटरेक्टिव पैनल हो तो आप उसे और अच्छे से समझा सकते हैं। तो क्या है भाई, आ, जैसे मान लीजिए लैंग्वेज हम सिखाते हैं बच्चों को, हम बच्चों को प्रोनाउंसिएशन सिखाते हैं कि हमें यहाँ से निकालना है वर्ड्स को, तो आप वो बच्चा जब सुनेगा देखेगा तो वो और अच्छा कर सकता है। जैसे आप बड़े कॉलेजेस में जाएंगे तो जो फोनेटिक्स पढ़ाते हैं ना, इंग्लिश वर्ड्स कैसे निकालना है, जैसे ज कैसे निकालना है और श कैसे निकालना है, तो वो सुनते हैं और साथ साथ देखते हैं, तो वो जल्दी। वहीं अगर सरकारी स्कूलों में ये चीज़ें रहें, मतलब प्रॉपर आपके पास इक्विपमेंट रहे, साधन रहे, तो आप अच्छे से सिखा सकते हैं। तो ये सारी क्या है भाई, classroom management की एक समस्या है। अनुशासन की कमी, लैक ऑफ डिसिप्लिन, और उपयुक्त फर्नीचर एवं रोशनदान की कमी, प्रॉपर फर्नीचर, जो आपका मेज, आपका डेस्क और जो चेयर्स है, ये सारी चीज़ें, तो प्रॉपर इसकी भी अगर ना हो तो ये क्या होती है, एक समस्या होती है। अब ये इसी से जुड़ा हुआ सवाल है दोस्तों कि कक्षा कक्ष प्रबंधन में आने वाली समस्याओं का कैसे आप हल निकालेंगे। हाँ, जो मैंने आपको टॉपिक बताया ना, अब उसी को हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, ठीक है।
एक एक करके। अध्यापक और राजनीति, ठीक है, छात्रों की संख्या, सामान्यतः छात्रों की संख्या 35 से 40 होनी चाहिए, किंतु वर्तमान समय में अधिक धन लाभ पाने के लिए छात्रों का प्रवेश दे दिया जाता है, जिसके परिणाम कक्षा में भीड़ रूप, भीड़ का रूप ले लेता है, ठीक है। तो इस तरीके से कक्षा में अधिक छात्र होने पर शिक्षक भी सहज रूप से शिक्षण नहीं कर पाता है तथा छात्रों को भी असुविधा का सामना करना पड़ता है। क्षमता से अधिक छात्र होने पर कक्षा कक्ष पूर्ण व्यवस्था ध्वस्त हो जाती है। तो इस तरीके से आपको बना के लिखना है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ अनुपयुक्त साधन। अच्छा, ये जो पूरी पीडीएफ है मैं WhatsApp Group में भेज दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp Group है Lucknow University का BEd 2nd Semester, मतलब इस बार जो बच्चे हैं आप उससे जुड़ जाइएगा, ठीक है। अनुपयुक्त साधन, हैवी वर्कलोड, आपको जनरली एक टीचर को ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी बयालीस से पैंतालीस कालांश, बयालीस से पैंतालीस लेक्चर्स या पीरियड्स लेना है, लेकिन ज़्यादा लेक्चर हो जाए उसके अलावा भी ज़्यादा काम होता है, तो ये हैवी वर्कलोड होता है, जिसकी वजह से क्या होती है भाई, जिसकी वजह से एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है टीचर पे भी और क्लासरूम पे भी। तो इस तरीके से आप बना के लिखेंगे। अनुशासन की कमी, ओके, अशैक्षणिक वातावरण, अनएकेडमिक इन्वायरमेंट। वर्तमान समय में जो हमारा क्लासरूम है दोस्तों वह शैक्षिक वातावरण नहीं है, ये राजनीतिक प्रवेश कर चुका है। शिक्षक को प्रतिपल अपने स्थानांतरण का डर रहता है, टीचर को लगता है ट्रांसफ़र नहीं हो जाएंगे। साथ ही साथ उत्तम परीक्षा परिणाम देने का बोझ रहता है, मतलब परीक्षा केंद्रित रहता है। तो एक अनएकेडमिक इन्वायरमेंट भी हो चुका है, मतलब सीखने सिखाने की बात कम होती है, नंबर पाने का और डर का माहौल ज़्यादा रहता है। तो ये समस्याएं हैं, आपको लिखना है। अनुपयुक्त स्थल, मतलब बहुत ऐसी जगह पे है जहाँ पे छोटे-छोटे कमरे हैं, गर्मी है, बहुत शोर शराबा है, तो ये भी चीज़ें एक समस्या के रूप में आती है। उपयुक्त फर्नीचर और रोशनदान की कमी, ये भी समस्या का अंदर। अब यहाँ से एक उसी से जुड़ा हुआ टॉपिक है, इन समस्याओं का सुझाव। जैसे आपसे कहा जाता है, सवाल ऐसे पूछेगा कि classroom management की प्रमुख समस्याएं, उनके सुझाव का वर्णन करिए, Describe the problems and solutions of the classroom management. तो इस तरीके से आप लिख लीजिएगा। अगर समाधान की बात करें तो कक्षा के अनुसार छात्रों की संख्या निर्धारित की जाए भाई, ठीक है। विद-, विद्यालय के अतिरिक्त एक ऐसा पीरियड रहे जहाँ पे बच्चा सेल्फ से जाके पढ़ सके, सेल्फ से जाके सीख सके, करेक्ट। विद्यालय में संसाधनों तथा उपकरणों की व्यवस्था करने के लिए प्रधानाचार्य शिक्षक या कर्मचारी से सलाह ले सकते हैं। मतलब एक ओपन इन्वायरमेंट हो जहाँ पे टीचर भी जाके प्रिंसिपल से बात कर सके, हर एक, हर एक कर्मचारी जाके बात कर सके और बेहतर से बेहतर बनाया जाए। जनरली आप देखेंगे बड़े कॉलेजेस में, जैसे आप ही के कॉलेज में जाइए, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड वहाँ पे बुक अवेलेबल है कि नहीं है, ठीक है। तो इस तरह की समस्याएं होती हैं। अ, वो जो लाइब्रेरियन है वो कहेंगे कि हमने कई बार कहा मंगाया नहीं जाता, तो ये सारी समस्याएं होती हैं। तो हम क्या करेंगे भाई, अगर सब लोग आपस में इंटरेक्ट करेंगे तो इन समस्याओं को दूर किया जा सकता है, राइट। थोड़ी लेंदी तो नहीं हो रहा ना, मतलब एक देखो ये जनरल टॉपिक है, बस सुनना है, देखना है और जाकर लिखना है, ठीक है। ये ऐसी कोई नई टॉपिक नहीं है, तो इसीलिए मैं, मैं सोच रहा हूँ कि मतलब टॉक में, मतलब बातचीत में ही इसको क्लियर किया जाए। छात्रों की संख्या के अनुसार फर्नीचर उपलब्ध कराया जाए, ठीक है।
और शिक्षकों के समूह अनावश्यक चर्चा से बचे, शिक्षकों का समूह अनावश्यक चर्चा से बचे और तर्क वितर्क विद्यालय की बात करें, ठीक है, मतलब फालतू की चर्चा नहीं करें। तो ये सुझाव आपको लिखना है। देखिए मैं जनरली बंद करता हूँ इस वीडियो को, मैं आपसे एक बात कहता हूँ, ये मैं ये ऐसा नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं बस ये चाहता हूँ कि एक बार जब ये टॉपिक आपके मन में आ जाएगा, आपके दिमाग में आ जाएगा, तो कल जब एग्जाम में आप लिखेंगे तो आपका कलम चलेगा, ठीक है। जनरली आप वहाँ पे बैठ के सोचेंगे तो भाई, क्योंकि उतनी देर में आपको कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, तो बस एक एक बार देखते जाइए कि कैसे कैसे समस्याओं का समाधान हम लिख सकते हैं, क्या क्या पॉइंट लिख सकते हैं। पॉइंट आ जाएगा फिर तो you are a master मड़ी, तो लिखते जाओगे, पूरा छाप दोगे एकदम मस्त, ठीक है। चलिए, अनुशासनहीनता से बचने के लिए कक्षा से संबंधित एक समिति का गठन करना चाहिए, ठीक है। शिक्षकों को कार्य उनकी क्षमता के अनुसार होना चाहिए, उनके ऊपर कार्यभार आवश्यकता से अधिक नहीं होना चाहिए। आप इन समस्याओं का समाधान लिख रहे हैं। छात्रों के शारीरिक विकास के लिए खेल कूद के साधनों तथा स्थान की व्यवस्था करना प्रधानाचार्य का दायित्व है। और शिक्षकों का सौहार्दपूर्ण व्यवहार करना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि एक टीचर दूसरे टीचर की जाके बुराई कर रहा है प्रिंसिपल से, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। एक दूसरे की त्रुटि को बताकर फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए, ठीक है। कक्षा में वातावरण को सकारात्मक बनाना चाहिए। पाठ्य सहगामी क्रियाओं की उचित व्यवस्था होनी चाहिए तथा छात्रों को इसमें वर्णन सक्रिय भागीदारी करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। जो भी को करिकुलम एक्टिविटीज़ है उसमें बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए कि आओ पार्टिसिपेट करो। मुझे तो पर्सनली बहुत मज़ा आता है, मतलब अगर आप जो जो बच्चे मेरे साथ पढ़ते हैं ना मेरे कॉलेज वाले, उनसे पूछना, वो कहते हैं कि तुमको कुछ ज़्यादा ही मज़ा आता है। तो को करिकुलम एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना चाहिए, ठीक है। विद्यालय में उपलब्ध उपकरणों तथा संसाधनों का रखरखाव, उचित व्यवस्था की जांच करनी चाहिए तथा सुनिश्चित, मतलब जो भी चीज़ें हैं उसको सही से रखना चाहिए। तो ये हो गया भाई समस्या का समाधान, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई समस्या नहीं, बस लिख लीजिए, टेंशन मत लीजिए। देखिए मैं पॉइंट दे देता हूँ ना, आप कहोगे कितना समझा रहा है, पॉइंट आपके दिमाग में रहेगा, कल आप लिख लोगे, ठीक है। टेंशन मत लीजिए, बस मुश्किल से दो से चार मिनट और दीजिए, फिर ये टॉपिक खत्म होने वाला है। कक्षा प्रबंधन अध्यापक हेतु सुझाव, सवाल मान लीजिए पूछ लिया, आप क्या सुझाव देना चाहते हैं टीचर को, तो बताइए क्या सुझाव देना चाहते हैं। तो देखिए हेडिंग बना लीजिएगा, ठीक है। सुझाव आप यहाँ पे जैसे मान लीजिए लिख दिया आपने सजेशन, सजेशन लिख के आप हेडिंग बना लीजिए। पहले में क्या लिखिएगा कि शिक्षक को कक्षा के लिए, ठीक है, दैनिक कार्य मतलब डेली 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 बेसिस पे क्या आप सजेशन देना चाहते हैं, ठीक है। दूसरा आप क्या क्या सजा दे सकते हैं, उनकी शिक्षण विधि से, मतलब टीचिंग कैसे करना है, वो दूसरा सुझाव हो गया। तीसरा सुझाव क्या हो सकता है, तीसरा सुझाव हो सकता है कि अनुशासन के लिए तीन सुझाव। तो आपने ऐसे तीन टॉपिक बना देना है और इन तीन टॉपिक में ऐसे लिख देना है, ठीक है। डेली बेसिस पे कौन से उनके उनको आप सजेशन देना चाहते हैं, उनके टीचिंग से रिलेटेड कौन सा सजेशन देना चाहते हैं और डिसिप्लिन से रिगार्डिंग उनके कौन सा सजेशन देना चाहते हैं। इस तरह बना के और फिर वन बाई वन डेली वाले को एक्सप्लेन करिएगा, ठीक है। आइए ज़रा हम भी कर लेते हैं एक्सप्लेन।
आ, एक सेकेंड, एक सेकेंड रुको ज़रा, हाँ चलिए अब यहाँ से हम एक्सप्लेन करते हैं। तो भैया दैनिक, दैनिक कार्यों में बस छोटे छोटे टॉपिक है, खत्म होने वाली वीडियो। दैनिक कार्यों में भाई टीचर से आप कहिए कि बस शिक्षक सदैव समय पर पहुँचे। इंग्लिश मीडियम वाले, इंग्लिश मीडियम वाले मतलब <laughs> हंसी इंग्लिश मीडियम वाले ना लिख लेंगे, मुझे पता है लिख लेंगे। तो teacher must be punctual, right, punctual English medium, ठीक है। कक्षा की स्वच्छता पे ध्यान देनी चाहिए, we should focus on hygiene. छात्रों के बैठने के ढंग पे, द प्रॉपर सिटिंग वे पे फोकस करना चाहिए। छात्रों की पहचान, पहचान उनके नाम से होनी चाहिए। All the students should be recognise by their name. अनुपस्थित छात्रों की जानकारी, we should be aware about the absent students, those who are absent we should be aware about that, कौन एब्सेंट है कौन नहीं आ रहा है, कारण को जानना चाहिए, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वालों को पता नहीं कि वैसे मतलब मज़ा आता है मजाक उड़ाने, अब मजाक नहीं मतलब हंसी करने में। Actually I am also an English medium student, okay. मैं इंग्लिश, मैं पढ़ना हिंदी में प्रेफर करता हूँ, लिखना इंग्लिश में। छात्रों के अनुशासन पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो ये आप टीचर के डेली संबंधित आप उसको कुछ सुझाव दे रहे हैं। अब टीचिंग मेथड से संबंधित आप सुझाव दे रहे हैं, ठीक है। टीचर को क्या दे रहे हैं, कक्षा में प्रश्न स्पष्ट समान रूप से वितरित, वितरित होने चाहिए, मतलब स्पष्ट होने चाहिए आप क्या पूछ रहे हैं क्या आप, और एक समान, ऐसा नहीं किसी को आसान दे दिया किसी को बहुत टफ दे दिया, ऐसा नहीं करिए। छात्रों के अनुरूप विभिन्न शिक्षण सामग्री का उपयोग करिए, ठीक है। जो भी आपको टीचिंग मटेरियल्स यूज करना है मतलब छात्रों के हिसाब से करिए। कक्षा जाने से पूर्व तैयारी कर लीजिए, लेसन प्लान बना लीजिए, जो भी चाहिए आप तैयारी कर लीजिए। ये आपका टीचिंग से रिलेटेड सजेशन दिया जा रहा है, ओके, ठीक है। हाँ, श्यामपट्ट पर सुंदर लिखिए, स्पष्ट लिखिए और कक्षा समाप्त होने के बाद मिटा दीजिए, ठीक है। शर्मीले छात्रों के प्रति सहानुभूति रखिए, मतलब कुछ बच्चे होते हैं ना जो शर्माते हैं, तो कोई बात नहीं बाबू बताओ बताओ, ठीक है कोई बात नहीं, ऐसा सहानुभूति रखिए, ऐसा नहीं डांटने मत लग जाइए, बताओ, ऐसा मत करिए, ठीक है। छात्रों को कक्षा में व्यवस्थ रखिए, अन्यथा वो बातें करेंगे, ठीक है। तो कुछ ना कुछ व्यवस्थ रखिए उनको। गृह कार्य निश्चित और स्पष्ट दीजिए, तो ये उनके टीचिंग से रिलेटेड आपने उनको सजेशन दे दिया। Last but not the least I think, हाँ बस ख़त्म, इसके बाद ख़त्म होने वाला है। खुश हो जाओ, आज़ाद हो जाओ, जाओ, एक टॉपिक क्लियर हो गया तुम्हारा। हाँ भाई, उनके अनुशासन बनाए हेतु छात्र अध्यापक को निम्न बातों पर ध्यान रखना चाहिए। किन बातों पर ध्यान, ध्यान रखना चाहिए? छात्र उचित एवं सहानुभूति व्यवहार करें, लड़ाई ना करें, मतलब गाली गलौज ना करें, एक अच्छा व्यवहार करें। छात्रों को अत्यधिक इधर उधर घूमने नहीं देना चाहिए, पानी पीने के बहाने, वॉशरूम के बहाने घूमने, तो इस पर बच रोकना चाहिए। व्यंग्यपूर्ण एवं दोषपूर्ण व्यवहार एवं भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। अपने व्यक्तित्व अनुभव को कक्षा के अत्यधिक, अ, में, हाँ ये बड़ा अच्छा पॉइंट है, अपने व्यक्तिगत अनुभव को कक्षा में अत्यधिक <laughs> ऐसा नहीं कि बस अपने जीवन की स्टोरी सुनाए जा रहे हो, बच्चा बैठ के रो रहा है, बच्चा बैठ के बोल रहा है, सुनाइए लेकिन इतना भी ज़्यादा मत सुनाइए, अपने जीवन के अनुभव को अत्यधिक मत समझाइए, ठीक है।
कक्षा या विषय से संबंधित बातों को कक्षा में नहीं करना, कक्षा या विषय से असंबंधित, जो मतलब क्लासरूम से या सब्जेक्ट से रिलेटेड ना हो, उसको, उसको करने से बचिए आप। छात्रों में स्व अनुशासन की भावना के विकास पर बल देना चाहिए। छात्रों के समक्ष आदर्श, खुद आदर्श व्यवहार, ऐसा नहीं कि मास्टर साहब, हालांकि मुझे इन शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, अब जो टीचर बन रहे हैं ऐसे नहीं है, बट पुराने ज़माने में हमने खुद देखा है जो हमारे टीचर होते थे वो कोई मसाला खा रहा है, कोई कुछ खा रहा है, तो ये व्यवहार से बचना चाहिए। ये एक आदर्श व्यवहार नहीं है, तो एक आदर्श व्यवहार रखना चाहिए आपको, ठीक है। तो बस इस वीडियो को हम यही समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है दोस्तों शॉर्ट एनालिसिस। शॉर्ट का मतलब दोस्तों एस फॉर स्ट्रेंथ, आपकी ताकत क्या है, डब्ल्यू फॉर वीकनेस, आपकी कमजोरी क्या है, ओ फॉर अपॉर्चुनिटी, अवसर, मौका, और टी फॉर थ्रेट यानी कि डर, यानी कि उसकी नेगेटिव पॉइंट। मतलब आपकी ताकत, आपकी कमजोरी, आपको अपॉर्चुनिटी, मौके और आपका डर यानी कमियां, इसकी एक एनालिसिस होती है स्कूल में, वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आज हमने देखा Lucknow University के BEd 2nd Semester का सेकेंड और इम्पॉर्टेंट टॉपिक, वो है दोस्तों कक्षा कक्ष प्रबंधन, classroom management, जिसमें हमने समझा कि classroom management क्या होता है, उसकी परिभाषा जो दो लोगों ने दिया था वो हमने देखा, क्लासरूम का उद्देश्य देखा, क्लासरूम के का जो सिद्धांत था स्पेसिफिक प्रिंसिपल्स और जनरल प्रिंसिपल्स वो हमने देखा, classroom management से संबंधित जो समस्याएं थी उसके सुझाव थे वो हमने देखा, और आप टीचर को क्या सजेस्ट करेंगे वो हमने देखा। और इसी से संबंधित आपका एक सवाल आपके बीएड में पूछा जा सकता है, कई बार पूछा भी गया है। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए। इंग्लिश मीडियम वाले बुरा मत मानना, ठीक है। I like you, I like you, I like you. Hindi medium you guys are awesome, no worries. So Hindi medium या इंग्लिश मीडियम लड़ाई नहीं करिए, फटाफट से लाइक कर दीजिए, कमेंट में बताइए आप कौन सी मीडियम में पेपर देंगे। मुझे अगर इंग्लिश मीडियम के बच्चे ज़्यादा मिलेंगे तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंग्लिश में कंटेंट डालूंगा और जो भी हो सकता है बेस्ट से बेस्ट आपके लिए करूँगा। वीडियो को लाइक करिए, करो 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 कर करिए कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए नहीं जुड़े चैनल से तो अपने दोस्तों तक शेयर करिए। कॉलेज ग्रुप में प्लीज़ यार कर दिया करो, कॉलेज ग्रुप में शेयर करो, थोड़े से कंटेंट मैं भी बनाऊँ, मतलब और ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो मज़े मज़ा आएगा बनाने में। हाँ जी, ये मेरे इंस्टाग्राम की आईडी है, मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। आ, कोई मैसेज, कोई सुझाव, कोई प्रतिक्रिया हो कमेंट में दे सकते हैं। इंस्टा पे भी मुझसे बात कर सकते हैं। नीचे WhatsApp Group का लिंक है, आप वहाँ से ज्वाइन करके lucknow university के BEd WhatsApp Group से आप हमसे जुड़ सकते हैं। सो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। ये पीडीएफ मैं उसी WhatsApp Group में भेज दूंगा, और अगर आपके पास भी कोई टेलीग्राम या WhatsApp Group है तो मुझे वहाँ पे ऐड करिए, ठीक है, साथ में पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। खुश रखिए, खुश रहिए, आबाद रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।